नमस्कार दोस्तों, I am sure आपने रिसेंटली सुना होगा कि BPCL का privatisation होने जा रहा है और इसके लिए सरकार ने ऑलरेडी जो पूरा बिडिंग का प्रोसेस है उसको स्टार्ट कर दिया है। तो जो पहला स्टेज होता है बिडिंग प्रोसेस का, ये ऑलरेडी हो चुका है। जो डेडलाइन थी वो मंडे की थी और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अनुमान लगाया जा रहा था कि जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है वो इस बिडिंग में डेफिनेटली शामिल होगा। लेकिन यहां पर देखने को यह मिल रहा है कि रिलायंस जैसी बड़ी कंपनी जो कि काफी हद तक ट्राई कर रही थी कि मे बी BPCL खरीद ले, लेकिन वो इस बिडिंग प्रोसेस में शामिल नहीं हुई है। तो मैं आपको इस पूरे वीडियो में बताऊंगा कि ये पूरा मामला है क्या, BPCL privatisation किस तरह से आगे बढ़ रहा है, यहां पर जो ओनर होगा, जो प्राइवेट ओनर होगा उसको क्या फायदा होगा, सरकार को क्या फायदा होगा, सबको हम जानने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो सरकार ने यह बताया मंडे को कि they have received multiple bids for buying out its stake in BPCL। तो जो भारत पेट्रोलियम कंपनी लिमिटेड है, आपको पता है कि देश के अंदर कुछ चार पांच ऐसी बड़ी कंपनीज हैं जो कि ऑयल से रिलेटेड बिजनेस में काम करती हैं, जैसे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आपने सुना होगा, वो एक सबसे बड़ा शेयर है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के पास। इसके अलावा ओएनजीसी आपका जो गैस वगैरह का प्लांट है, डिस्ट्रीब्यूशन है, उसके अंदर शामिल है। कुछ इसी प्रकार से जो BPCL है उसका भी बहुत बड़ा हिस्सा इंडियन मार्केट के अंदर है। तो यहां पर भारत सरकार इसको बेचना चाह रही है, उसका जो हिस्सा है वो उसको बेचना चाह रही है। इसके लिए बिडिंग प्रोसेस बुलाया गया था और यहां पर जैसे मैंने आपको बताया, एक तो जो रिलायंस है वो इसके अंदर शामिल नहीं हुआ। इनफैक्ट यहां पर जो सऊदी अरामको है, सऊदी की कंपनी, वो भी इसके अंदर शामिल नहीं हुई। इंग्लैंड की कंपनी जो बीपी है वो भी नहीं हुआ है, और जो टोटल है that is France की कंपनी, वो भी इसके अंदर शामिल नहीं हुई है। इनफैक्ट यहां पर सबसे पहले हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं bharat petroleum के बारे में। बेसिकली ये जो कंपनी है वो 1886 में पहली बार स्कॉटलैंड में इनकॉर्पोरेट की गई थी। जो रजिस्ट्रेशन होता है कंपनी का, आपको पता है उस समय ब्रिटिश शासन था, तो स्कॉटलैंड के अंदर इसका इनकॉर्पोरेशन किया गया था। और ये बेसिकली स्टार्ट हुआ था Rangoon oil and exploration company के नाम से। और ये बेसिकली इसका मेन मकसद ये था कि जो आसाम और बर्मा का रीजन है, म्यांमार का रीजन है, वहां पर ऑयल की एक्सप्लोरेशन की जा सके, वहां पर डिस्कवरीज की जा सके। और इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो आज के डेट में ये bharat petroleum के नाम से जाना जाता है। और ये सभी चीजों में, ये जो पेट्रोलियम के बिजनेसेस हैं, चाहे पेट्रोलियम की बात करें, नेचुरल गैस है, एलएनजी है, लुब्रिकेंट्स हो गया, पेट्रोकेमिकल्स, हर जगह इसका आपको बिजनेस देखने को मिलेगा। और इस समय अगर भारत सरकार की हिस्से की बात करें तो भारत सरकार 52.98%, तो करीब आप कह सकते हो 53% ओनर खुद भारत सरकार है। टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉइज इसमें 12,000 से ज्यादा हैं।
अभी के हिसाब से। और ये आप देख सकते हो सिक्सटीन नवंबर का यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ये ट्वीट किया गया और यहाँ पर बताया गया कि जो BPCL का बिडिंग प्रोसेस है वो आगे बढ़ चुका है और ये सेकंड स्टेज में अब जाने वाला है क्योंकि पहला स्टेज ऑलरेडी खत्म हो चुका है। तो यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि किसने बिडिंग की है। तो देखिए ये जो नाम है अभी डिस्कस डिस्क्लोज नहीं किए जाते हैं, तो यहाँ पर अभी पता नहीं है कि कौन-कौन किया है, लेकिन ऑफिशियल्स के द्वारा बताया जा रहा है कि करीब तीन चार ऐसे बिडर्स हो सकते हैं। वो नाम मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहला चीज यहां पर मैं आपको बता दूं कि रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसा कि एक बहुत ही पोटेंशियल बायर था ऐसा बताया जा रहा था, अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज इसको खरीद लेता तो ऐसा होता कि करीब बाईस परसेंट जो हिस्सा है ऑयल मार्केटिंग में वो रिलायंस के पास आ जाता BPCL का। यहां पर आप देख सकते हो कि जो अलग-अलग कंपनीज हैं उनके कितने हिस्से हैं। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का सबसे बड़ा हिस्सा है, ओएनजीसी है, फिर रिलायंस है, एचपीसीएल, ये सारे आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा सऊदी अरब, अरबियन की कंपनी जो सऊदी अरामको है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड थी। इनफैक्ट आपको पता होगा सऊदी अरामको का रिलायंस के साथ भी चर्चा चल रहा है और लेट्स सी कि कब वो डील फाइनल होगा। लेकिन यहां पर यह भी बताया जा रहा था कि वो BPCL को मे भी खरीद सकते हैं, लेकिन उन्होंने भी यहां पर जो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट है उसको यहां पर नहीं डाला है। इसके अलावा यूके की कंपनी जो भारत जो सॉरी ब्रिटिश पेट्रोलियम इसको कहते हैं, बीपी वहां पर है, British petroleum public limited company PLC जो कहा जाता है, तो उन्होंने भी नहीं डाला। फ्रांस का जो एक टोटल है, अक्सर आप इनके कई सारे जो पेट्रोल पंप्स हैं वो आपने देखे होंगे टीवी वगैरह पर, तो यहां पर इन सभी का भी इंटरेस्ट बताया जा रहा था कि वो भारत का जो इतना बड़ा मार्केट है उसके अंदर में भी हो सकता है एंटर करें। लेकिन यहां पर ऐसा बताया जा रहा है कि क्योंकि आप देखोगे कई सारे जो कंट्रीज हैं वो इस तरह के जो लिक्विड फ्यूल हैं उससे अपना बिजनेस डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, इससे बाहर जा रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ा रीजन बताया जा रहा है। जैसे कि आपको पता होगा रिलायंस इंडस्ट्रीज का भी पहले क्या होता था कि बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो सिर्फ आपका ऑयल रिफाइनरी के ऊपर ही डिपेंडेंट था, लेकिन पिछले कुछ सालों से आपने देखा होगा मुकेश अंबानी ने क्या किया यहाँ पर, जो टेलीकॉम बिजनेस हो गया, रिटेल बिजनेस हो गया, इस तरफ वो अपना रुख कर रहे हैं। और यही एक कारण बताया जा रहा है कि आगे फ्यूचर जो है वो धीरे-धीरे कम होता जाएगा, इसलिए मे भी हो सकता है कि कंपनी जो हैं इस तरह के बिजनेस को एक्वायर ना करना चाहें। इसीलिए ये जो तीन चार बिडर्स बताए जा रहे हैं, मे भी हो सकता है इसमें जो प्राइवेट इक्विटी फंड्स होते हैं, जो इक्विटी वगैरह जो फंड्स होते हैं जहां पर शामिल किया जाता है और फिर इन्वेस्टमेंट किया जाता है, तो मे भी हो सकता है उनके द्वारा ये बिडिंग किया हो। मे भी यहां पर बताया जा रहा था कि रशिया की भी जो कंपनी है रॉसनेफ्ट, उनके द्वारा भी बिडिंग की जा सकती है, क्योंकि यहां पर जो रशिया की कंपनी है उनका ऑलरेडी कई सारा जो ऑयल रिफाइनरी का विस्तार है वो आपको गुजरात में देखने को मिलेगा। बीस मिलियन टन का ऑयल रिफाइनरी है। इसके अलावा उनके बहुत सारे पेट्रोल पंप्स भी हैं, करीब पाँच हज़ार से ज्यादा। और even Abu Dhabi national oil company में भी हो सकता है यहां पर वो भी बिडिंग की हो, but it is not still sure. In fact इसके अलावा आपने अनिल अग्रवाल के बारे में सुना होगा। सो रिसेंटली इन्होंने क्या किया था, जो करेंट इंडिया है उसको एक्वायर किया था फॉर 8.67 बिलियन डॉलर। मे भी हो सकता है कि इन्होंने भी बिडिंग किया हो, but still nothing is sure. Let's see कि आगे पता क्या चलता है। लेकिन नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, यहां पर पहला स्टेप हो गया। आप देखिए दो चीजें होती हैं यहां पर बिडिंग में, एक होता है पहला बिडिंग प्रोसेस, यहां पर टेक्निकल बिडिंग इसको कहा जाता है। टेक्निकल का यह मतलब होता है कि कौन-कौन से लोगों ने, सपोज मैं कहता हूं 20 लोगों ने यहां पर बिडिंग के लिए अप्लाई किया है। अब 20 लोगों में देखा जाएगा कि टेक्निकली कौन इसको खरीद सकता है, ठीक है। अब मे भी हो सकता है 20 लोगों में 10 लोगों ने खरीदा हो, यहां पर टेक्निकली 10 लोग क्वालिफाई कर रहे हो। अब इन 10 लोगों में क्या होगा कि अगला जो प्रोसेस होगा वो फाइनेंशियल बिडिंग का होगा। 10 लोगों में जो सबसे ज्यादा बोली लगाएगा वो उनको ये जो पर्टिकुलर BPCL है वो दे दिया जाएगा। लेकिन 10 क्या यहां पर तो मैंने आपको बताया कि बहुत ज्यादा जो अनुमान लगाया जा रहा था कि लोग इसमें बिडिंग लगाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। मुश्किल से 3-4 बिडर्स ने ही बोली लगाई है, ऐसा बोला जा रहा है। और अगला जो फाइनेंशियल बिडिंग है इसको स्टार्ट करने से पहले में भी हो सकता है जो ट्रांजैक्शन एडवाइजर्स हैं वो 2 से 3 वीक ले लें और उसके बाद आगे चलकर चीजें सामने आएंगी। अब यहां पर एक सवाल आता है कि गवर्नमेंट को क्या फायदा हो सकता है इसकी वजह से। देखिए यहां पर गवर्नमेंट को जो फायदा है वो हम अनुमान लगा सकते हैं बिडिंग के थ्रू कि इस समय जो करंट का शेयर प्राइस चल रहा है करीब 400 के आसपास, उसके, उसकी वजह से करीब 47,000 करोड़ सरकार को मिल सकते हैं, क्योंकि सरकार के पास fifty two thousand, fifty two, sorry, percent stake है ये सरकार के पास। तो इसकी वजह से शेयर के प्राइस के हिसाब से आप देखोगे मार्केट वैल्यूएशन तो 47,000 करोड़ के आसपास निकल कर आएगी। तो यहां पर एक तो ये फायदा होगा। इसके अलावा एक और याद रखना है कि जो भी कंपनी उसको खरीदेगी, जो इन्वेस्ट करेगी, जो सरकार को ये पैंतालीस हजार, सैंतालीस हजार करोड़ रुपए देगी, उसको यहां पर और 23,000 करोड़ इन्वेस्ट करना होगा। मतलब कि सरकार ने यह बोला है कि अगर आप हमसे ये 52% खरीदते हो तो यहां पर आपको 26% और खरीदना होगा पब्लिक से। जी हां, आप यहां पर देख पाओगे कि जो प्रमोटर है, प्रमोटर कौन है यहां पर, गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट का 52.98% स्टेक है। इसके अलावा जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, इन सबको मिलाकर बाकी का स्टेक है, तो उनसे यहां पर 26% और खरीदना होगा, ऐसा यहां पर बिडिंग में बोला गया है। लेकिन यहां पर मैं आपको एक और कंसर्न बता दूं कि पिछले 2-3 दिनों से यहां पर जो खबर आई है उसकी वजह से जो BPCL का प्राइस है, शेयर प्राइस, वो लगातार गिर रहा है। आप देख सकते हो कि 412 था फ्राइडे को, लेकिन 2-3 दिन में ये वापस से करीब 380 के आसपास आ गया है। तो अगर अभी का मार्केट वैल्यूएशन अगर आप लगाओगे तो ये 45,000 करोड़ के आसपास आ गया होगा। तो ये भी एक बताया जा रहा है कि जो सरकार का हिस्सा है, तो यहां पर जल्द से जल्द अगर ये हायर प्राइस में बिके तो ही फायदा है यहां पर। लेट्स सी कि आगे क्या होता है। लेकिन एक और क्वेश्चन है कि जो भी इसको बाई करेगा उसको यहां पर क्या फायदा मिलने वाला है। तो सबसे पहला तो चीज है कि भारत के अंदर जितना भी ऑयल रिफाइनिंग का बिजनेस है, कैपेसिटी है, उसमें से 15.3% जो शेयर है वो BPCL के पास है। तो एक तो ये ओनरशिप उसको मिल जाएगी। इसके अलावा 22% फ्यूल मार्केटिंग शेयर भी इन्हीं के पास है। इनफैक्ट मैं अगर ऑयल रिफाइनरी की बात करूं तो BPCL चार रिफाइनरीज को ऑपरेट करता है। एक है आपका महाराष्ट्र के अंदर, दूसरा है कोची केरला के अंदर, फिर आपको मध्य प्रदेश बीना में मिलेगा और आसाम के अंदर जो नुमालीगढ़ है। ये चार रिफाइनरीज हैं जहां पर ऑयल की रिफाइन, रिफाइनिंग की जाती है। जैसे आपने सुना होगा जो क्रूड ऑयल आता है उसकी रिफाइनिंग की जाती है, अलग अलग प्रोडक्ट्स निकाले जाते हैं, इसी को रिफाइनरी कहते हैं। तो यहां पर जो टोटल देश के अंदर रिफाइनिंग कैपेसिटी है वो है आपका 250 मिलियन टन का, उसमें से 38 मिलियन टन BPCL के पास है, मतलब 15% जो हिस्सा है वो BPCL के पास है। तो एक तो ये फायदा होगा बायर को। उसके अलावा यहां पर पेट्रोल पंप्स के नंबर्स भी आप देख सकते हो, एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर जो एजेंसीज हैं BPCL के पास वो आप यहां पर देख सकते हैं। इनफैक्ट इसके अलावा एविएशन फ्यूल स्टेशन जो है भारत के अंदर उसमें से 61 BPCL के पास है। और ऑयल मार्केटिंग कंपनी के हिसाब से देखोगे तो सेकेंड लार्जेस्ट है ये भारत के अंदर। इसके अलावा टर्नओवर हिसाब से आप देखिए तो सिक्स लार्जेस्ट कंपनी है। तो ये सारे यहां पर फायदा होगा जो भी इसको बाय करेगा। एक तो ये वाला आपका चीज हो गया। अब यहां पर लास्ट में एक क्वेश्चन आता है कि इस, ये भारत सरकार इसको डिसइन्वेस्टमेंट करना क्यों चाहती है, क्यों ये इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर आपको याद हो 2020-21 का जब बजट आया था, भारत सरकार ने यहां पर डिसइन्वेस्टमेंट का जो टारगेट है वो 2.1 लाख करोड़ यहां पर सेट किया था। लेकिन अभी तक अगर आप देखेंगे तो बहुत ज्यादा प्रोग्रेस नहीं हो पाया है उसके ऊपर, क्योंकि एलआईसी का भी जो अनुमान था कि सरकार उसको बेचेगी, अभी प्रोसेस धीरे-धीरे स्टार्ट हो रहा है। Let's see कि अभी कब तक ये कंप्लीट होता है, लेकिन अगले साल के नेक्स्ट फिजिकल ईयर में ही चला जाएगा ऐसा बताया जा रहा है। तो यहां पर तो उतना बहुत ज्यादा सरकार को नहीं आने वाला। तो सरकार कोशिश कर रही है कि एटलीस्ट हम BPCL को बेचकर यहां पर करीब जो 50,000 करोड़ के आसपास जो भी यहां पर आएगा अमाउंट, वो जो कोविड नाइनटीन पैंडेमिक है और यहां पर जो रेवेन्यू कम हुआ है उसको एक तरह से मीट करने में यहां पर आसानी रहेगी अगर BPCL का जल्द से इससे जल्दी अगर ये टारगेट अचीव हो जाता है। तो I hope दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था रिगार्डिंग जो BPCL का privatisation किया जा रहा है और जो बिडिंग प्रोसेस है इसके बारे में सभी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दिया है। जाने से पहले मैं आपके लिए दो क्वेश्चन लेकर आया हूं, ऑयल से ही रिलेटेड है। पहला आपको बताना है कि नेचुरल गैस जो होता है उसमें डोमिनेंट कंपोनेंट कौन सा होता है, और दूसरा मेरा क्वेश्चन है, यहां पर आप इसको ध्यान से पढ़िएगा कि अगर सपोज मैंने लिखा है कि यहां पर जो कार्बन और हाइड्रोजन के एटम्स जो हैं हाइड्रोकार्बन मॉलिक्यूल्स में ऐड किए जाते हैं, इंक्रीज किए जाते हैं, तो जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की डेंसिटी है वो क्या होती है? क्या वो डिक्रीज होती है, इंक्रीज होती है, सेम होती है या फिर अनप्रेडिक्टेबल है, कुछ भी हो सकती है। क्या आप इसका आंसर मुझे बता सकते हैं? इसका राइट आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो टेलीग्राम से भी इसका राइट आंसर आप ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, आप यहाँ पर जाकर स्टोरीज में प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.